नमस्कार साथियों, आज हम एक महत्वपूर्ण बिंदु पर परिचर्चा करने जा रहे हैं और यह महत्वपूर्ण बिंदु है तुलनात्मक राजनीति, जो कि राजनीति विज्ञान की एक मुख्य शाखा है, अथवा हम कह सकते हैं comparative politics is a sub branch of political science, जो 1920 और 30 के दशक में उदित होती है। और इस तुलनात्मक राजनीति के जो हिस्टोरिकल एविडेंस हमें मिलते हैं वे ग्रीक सिटी स्टेट के साथ मिलते हैं। और जैसा आप जानते हैं, Aristotle was the founder father of comparative politics. राजनीति विज्ञान के ही जनक नहीं अपितु तुलनात्मक पद्धति के रूप में पहली बार जो इस मेथड का यूज किया उस महान विचारक का नाम भी अरिस्टोटल अथवा अरस्तु ही था, जिन्होंने क्लासिफिकेशन ऑफ स्टेट्स, राज्यों के वर्गीकरण में कंपैरेटिव मेथड का यूज किया। जैसे मेरे अन्य व्याख्यान में आपने देखा होगा, terminology differences of comparative politics, तुलनात्मक राजनीति के जो शब्दार्थ हैं कि तुलनात्मक राजनीति क्या है, तुलनात्मक शासन क्या है, तुलनात्मक पद्धति क्या है और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति क्या है तथा इनके बीच क्या संबंध हैं, ये मैंने अपने सेपरेट लेक्चर है उसमें बता रखा है, उसमें आप आसानी से सुन सकते हैं, देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। आज हम जो बात करने जा रहे हैं वह हमारा इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि तुलनात्मक राजनीति का यदि हम अध्ययन करना चाहते हैं, इस sub branch of political science का गहराई से अध्ययन करना चाहते हैं, संदर्भित अथवा रेफरेंस पुस्तक के माध्यम से अध्ययन करना चाहते हैं, या वास्तव में केवल भारत के अधिकांश लोगों की तरह कि तुलनात्मक राजनीति का अध्ययन केवल नेट के लिए, स्कूल व्याख्याता के लिए या कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए करना है, तो वो एक अलग बात है। यहाँ जिस अध्ययन की हम बात कर रहे हैं वह अध्ययन केवल जॉब ओरिएंटेड अध्ययन नहीं है, अपितु वह रिसर्च ओरिएंटेड अध्ययन है। और उसमें कुछ जो पुस्तकें मैं आपके साथ साझा करूंगा जो इस समय इंटरनेशनल लेवल पर कंपैरेटिव पॉलिटिक्स में पढ़ाई जा रही हैं और ग्राउंड थ्योरी का यूज़ करते हुए उनको राइट डाउन किया गया है, जो वास्तव में ही काबिल तारीफ़ हैं और अधिकांशतः वेस्टर्न स्कॉलर्स के द्वारा यह फील्ड वर्क किया गया है, क्योंकि हम अधिकांश भारतीयों की आदत नहीं है, इसलिए विशेष रूप से पुस्तकें आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होंगी ये जानने के लिए कि पुस्तक होती क्या है। तो दो प्रश्न यहाँ पर मेरे द्वारा शामिल किए गए हैं। तुलनात्मक राजनीति क्या है, तो यहाँ तुलनात्मक राजनीति क्या है, तुलनात्मक राजनीति का अर्थ बताना नहीं है कि तुलनात्मक राजनीति के लिए हम क्या पढ़ें और क्या नहीं पढ़ें, तो जो बताया जाए वो पढ़ना है और जो अन्य मटेरियल है वो नहीं पढ़ना है।
और जो अगर अपने पास पुस्तकें हैं तो उन पुस्तकों को पढ़ने की कंपैरेटिव पॉलिटिक्स स्पेशल स्पेसिफिक रूप से कि तुलनात्मक राजनीति को कैसे पढ़ा जाए, इस विषय को कैसे पढ़ा जाए, क्योंकि comparative politics as a discipline आप इसको देख सकते हैं। तो तुलनात्मक राजनीति में कौन सी महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं जो इस समय दुनिया भर में चर्चित हैं, उनमें पहली पुस्तक है, दूसरी पुस्तक मैं परिचर्चा करूंगा। पहली पुस्तक है प्रिंसिपल्स ऑफ कंपैरेटिव पॉलिटिक्स। जैसा आप नोमेनक्लेचर देख रहे हैं, प्रिंसिपल्स ऑफ कंपैरेटिव पॉलिटिक्स, तुलनात्मक राजनीति के मूल जो सिद्धांत हैं उन पर इस पुस्तक में परिचर्चा की गई है। लगभग मोर देन 900 पेजेस की बुक है और लगभग हज़ार पेज की पुस्तक जो है उस पुस्तक में विलियम रॉबर्ट क्लार्क के द्वारा और उसके दो साथियों के द्वारा बहुत ही अच्छा और काबिल तारीफ <clears throat> क्षेत्रीय अध्ययन या फील्ड वर्क किया गया है। वास्तव में इन्होंने <clears throat> कंपैरेटिव पॉलिटिक्स के अंतर्गत न केवल सिद्धांतों को डिफाइन किया है, अपितु उन सिद्धांतों को ग्राउंड लेवल पर अप्लाई भी किया है और इसके एप्लीकेशन से जो रिजल्ट आए हैं उन रिजल्ट को भी डिफाइन किया है। इसके अलावा इस पुस्तक में जो कंपैरेटिव पॉलिटिक्स की प्रिंसिपल्स को समझाने के लिए जो एग्जाम्पल्स कोट किए गए हैं वो एग्जाम्पल्स भी इंटरनेशनल लेवल के हैं, अर्थात one country to other country. ऐसा नहीं है कि कोई पढ़ाने के लिए कह रहा है कि साहब ट्रेडिशनल अप्रोच मीन्स दादा परदादा के अप्रोच और बिहेवियरल या मॉडर्न अप्रोच मीन्स यूथ की approach, it is not right. ये किसी भी कीमत पर सत्य नहीं है और नहीं हो सकता है। हालांकि ये कोचिंग संस्थानों के और जो अजल गगरी छलकत जाए, जिनको अधूरा ज्ञान है, जिनका काम केवल पैसा कमाना या केवल लोगों को उल्लू बनाना है, वो ऐसा करते हैं। अपने यहाँ ऐसा कोई कार्य नहीं है। जो भी नॉलेज है फैक्ट के साथ, प्रूफ के साथ और रेफरेंसेस बुक्स के माध्यम से डिलीवर्ड किया जाता है। तो ये भी सबसे बड़ी स्ट्रेटजी होती है कि आपके पास सब्जेक्ट कंटेंट क्या है, कौन सी पुस्तकें हैं, क्योंकि कहा भी गया है books is the best friend of the world in the world. इस दुनिया में किताबें सबसे श्रेष्ठ मित्र होती हैं और इन किताबों को पढ़ने से ही हमें ये पता चलता है कि जो आप अब तक पढ़ रहे हैं उन पुस्तकों में और जो ये फील्ड वर्क या ग्राउंड थ्योरी पर काम करके लिखी गई पुस्तकों में अंतर क्या है। तो ये पहली पुस्तक है, इसका सेकंड एडिशन मैंने यहाँ कोट किया है, principles of comparative politics, William Robert Clark, Matt Goldler और सोना नैनिशियर कोल्डर के द्वारा, चेक के कोल्डर के द्वारा ये लिखी गई है। तो क्लार्क और गोल्डर दो उसके साथी हैं, तीनों ने बहुत ही अच्छा वर्क किया है। ये पहली रेफरेंस पुस्तक है कंपैरेटिव पॉलिटिक्स के बारे में, अगर आप बेसिक और फंडामेंटल कॉन्सेप्ट पढ़ना चाहते हैं। दूसरी पुस्तक आपके सामने यहाँ है, फाउंडेशंस ऑफ कंपैरेटिव पॉलिटिक्स, जो तुलनात्मक राजनीति है उसके मूल आधार क्या है। इस पुस्तक में बेसिकली पॉलिटिकल कल्चर के बारे में, प्रेशर ग्रुप्स के बारे में, पॉलिटिकल पार्टीज़ के बारे में, पॉलिटिकल सोशलाइजेशन के बारे में, पॉलिटिकल डेवलपमेंट के बारे में विस्तार से बताया गया है। और इस पुस्तक के लेखक हैं Kenneth Newton and Jane W Van Deth. Kenneth Newton के नाम से आप इसको जान सकते हैं। फाउंडेशन ऑफ कंपैरेटिव पॉलिटिक्स यह भी दूसरी रेफरेंस पुस्तक है और इस संदर्भित पुस्तक के अंतर्गत भी तुलनात्मक राजनीति के महत्वपूर्ण आयामों अथवा इम्पोर्टेंट डायमेंशंस को डिफाइन किया गया है। तीसरी महत्वपूर्ण पुस्तक है वह है comparative politics today a world view. ये तीसरी रेफरेंस पुस्तक है और इसके लेखक हैं G Bingham Powell, junior Russell G Dalton और कॉरे स्ट्रॉम। जी बी पावेल के नाम से आप इसको जान सकते हैं। Comparative politics today a world view इस पुस्तक के अंतर्गत जैसा आप देख रहे हैं ग्लोब ही नहीं बताया गया है, अपितु वास्तव में इसका जो इलेवेंथ एडिशन है वो अपडेटेड एडिशन है और इस एडिशन के अंतर्गत, इस अंक के अंतर्गत, नवीन संस्करण के अंतर्गत तुलनात्मक राजनीति की वर्तमान घटनाक्रम को, जो current scenario in the world, पूरी दुनिया भर में, दुनिया के देशों में, दुनिया की राजनीतिक प्रणालियों में, राज्यों में जो बदलाव आर्थिक रूप से, सामाजिक कारकों से, पर्यावरणीय कारकों से आ रहा है और दुनिया किस तरफ से मूव कर रही है पॉलिटिकल सिस्टम के रूप में, उसको बहुत ही बखूबी रूप से और तथ्यों के साथ, थ्योरी के साथ डिफाइन किया गया है। ये तीसरी महत्वपूर्ण पुस्तक है। चौथी महत्वपूर्ण पुस्तक है जो जॉन मैकॉर्मिक के द्वारा लिखी गई है, कंपैरेटिव पॉलिटिक्स इन ट्रांजिशन। इस पुस्तक के अंतर्गत विशेष रूप से जैसा आप देख रहे हैं, फ्लैग नेशन टू नेशन जो पॉलिटिकल सिस्टम है, नेशन टू नेशन, एक राष्ट्र से दूसरे राष्ट्र की जो राजनीतिक व्यवस्था है, उन राजनीतिक व्यवस्थाओं का स्पेसिफिक स्टडी किया गया है, विशेष रूप से इंडिया के बारे में, अमेरिका के बारे में, ब्रिटेन के बारे में, फ्रांस के बारे में, ताकि उन देशों की राजनीतिक व्यवस्था के मूल सिद्धांतों को समझकर हम एक तुलनात्मक समझ को, कंपैरेटिव एनालिसिस को और एक कंक्लूजन तक पहुंच सकें या एक बेटर सोसाइटी का क्रिएशन कर सकें। नेक्स्ट जो पुस्तक है वो हमारे राजनीति विज्ञान विभाग के प्रोफेसर रहे हैं, professor C V Gaina sir, और हिंदी माध्यम के छात्रों के लिए ये रामबाण है, एकमात्र औषधि है।
सब पुस्तकों को हिंदी माध्यम में केवल आपको एक ही पुस्तक पढ़नी है और उस पुस्तक का नाम है तुलनात्मक राजनीति एवं संस्थाएं। राजस्थान विश्वविद्यालय के राजनीति विज्ञान विभाग के well known professor C V Gena sir के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है और हिंदी माध्यम के छात्रों के लिए जैसा इसमें लिखा, विभिन्न भारतीय विश्वविद्यालयों के बीए ऑनर्स के लिए और एमए के निर्धारित पाठ्यक्रम के अनुसार ये टेक्स्ट बुक है और इस टेक्स्ट बुक को हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए रामबाण कहा जाता है। वह चाहे RAS हो, चाहे IAS हो या अन्य जो आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं सब्जेक्ट के लिए इस कंपैरेटिव पॉलिटिक्स जो सब ब्रांच ऑफ पॉलिटिकल साइंस है उसके लिए ये श्रेष्ठ से श्रेष्ठ हिंदी माध्यम की पुस्तक है। तो ऊपर दी गई जो पुस्तकें हैं वो पुस्तकें रेफरेंस बुक हैं। पहली पुस्तक है, दूसरी केनेथ न्यूटन की पुस्तक है, तीसरी जीबी पावेल की पुस्तक है, चौथी मैककॉर्मिक की पुस्तक है। ये चार पुस्तकें रेफरेंसेस बुक हैं इंटरनेशनल लेवल पर। अगर आप रिसर्च के क्षेत्र में और डेप्थ से कंपैरेटिव पॉलिटिक्स को समझना चाहते हैं तो उनका अध्ययन कर सकते हैं। और अगर आप हिंदी माध्यम के छात्र हैं और केवल हिंदी माध्यम की पुस्तक ही पढ़ना चाहते हैं तो वह सी वी गैना सर की पुस्तक आप आसानी से पढ़ सकते हैं। इसके अलावा तपन विश्वाल और ओपी गावा वगैरह जैसी जोरी पुस्तकें आती हैं, लेकिन वो स्तरीय पुस्तकें नहीं हैं, जो स्टैंडर्ड और मानक पुस्तकें हैं उन्हीं पुस्तकों के बारे में मैं यहाँ परिचर्चा कर रहा हूँ। इसके अलावा कंपैरेटिव पॉलिटिक्स पर एक मेरे द्वारा पुस्तक लिखी गई तुलनात्मक राजनीति के सिद्धांत के नाम से, और इस पुस्तक के अंतर्गत छोटी सी पुस्तक है। इस पुस्तक के अंतर्गत मैंने तुलनात्मक राजनीति के इन चारों रेफरेंसेज पुस्तकों को जो इंग्लिश में है उनको पढ़कर जो थ्योरी का पार्ट है या थ्योरेटिकल पार्ट है, जिसमें कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म भी है, पॉलिटिकल डेवलपमेंट है, कल्चरल थ्योरीज है, साइबरनेटिक्स थ्योरी है, इन थ्योरीज सिस्टम थ्योरी है, इन थ्योरीज के बारे में मैंने इसमें लिखा है और विस्तार से हिंदी माध्यम के छात्रों के लिए केवल थ्योरी थ्योरी का पार्ट है, इसमें प्रैक्टिकल पार्ट नहीं है। तुलनात्मक राजनीति का जो सैद्धांतिक भाग है उस सैद्धांतिक भाग को मैंने इसमें शामिल किया है और यह भी कम कीमत की मात्र 184 रुपीज़ की है। छोटी सी पुस्तक है, ये भी बहुत ही उपयोगी पुस्तक है। अगर आप पढ़ना चाहें तो इस पुस्तक को भी पढ़ सकते हैं। Thanks for more videos you can search on Google doctor K C Samota. अगर कंपेरेटिव पॉलिटिक्स के बारे में अगर आप पढ़ना चाहते हैं और उसके मीनिंग के बारे में, नेचर के बारे में, स्कोप के बारे में, कुछ थ्योरीज के बारे में, कल्चर थ्योरीज के बारे में, तो कुछ वीडियोस मैंने अपने doctor K C Samota YouTube channel पर डाल रखे हैं पॉलिटिकल साइंस के नाम से। तो आप जैसे गूगल पर डॉक्टर के सी Samota लिखोगे लिखोगे टाइप करोगे तो मेरे वीडियोज़ सामने होंगे और उन वीडियोज़ को आप देख सकते हैं।